लखनऊ में News State की खबर का बड़ा असर, वायरल वीडियो का पुलिस ने लिया संज्ञान। तो युवक युवती से बदसलूकी मामले में एफआईआर दर्ज, दो मंचलों को पुलिस ने किया गिरफ्तार, अन्य मंचलों की तलाश के लिए टीमें गठित। तो बाइक सवार युवक युवती से की थी बदसलूकी, युवक युवती पर पानी फेंकते दिखे थे मंचले। तो ये बड़ी जानकारी आपको बता रहे, News State ने प्रमुखता से इस खबर को दिखाया था, जिसके बाद अब खबर का असर भी हुआ है। वायरल वीडियो का पुलिस ने संज्ञान लेते हुए युवक युवती से बदसलूकी करने के मामले में एफआईआर दर्ज की है। तो देखिए ये वो तस्वीर है जिसे जो वायरल हो रही है और अब इस वायरल वीडियो के आधार पर ही पुलिस ने एफआईआर दर्ज की है। तो दो मंचलों को पुलिस ने इस मामले में गिरफ्तार भी किया है। तो अन्य मंचलों की तलाश लगातार जारी है। तो प्रमुखता से News State ने इस खबर को उठाया था मुखर होकर, जिसका अब असर भी देखने को मिला है। तो देखिए आपको किस तरह से पानी के सैलाब के बीच एक युवक युवती बाइक पर सवार नजर आ रहे होंगे, वो गिर जाते हैं, जिसके बाद देखिए मंचले जो हैं वो किस तरह से उन पर पानी की बौछारें करते दिखाई पड़ रहे हैं।
थाना गोमती नगर जनपद लखनऊ के प्रकरण के संबंध में अवगत कराना है कि लखनऊ पुलिस द्वारा घटना का तत्काल संज्ञान लिया गया है। अराजक तत्वों की पहचान करने के लिए उपलब्ध समस्त वीडियो फुटेज की जांच की जा रही है और इस कार्य के लिए तीन टीमों का गठन भी किया गया है। समस्त दोषियों के खिलाफ शीघ्र सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
तो देखिए ये वो तस्वीर है जिसे News State ने प्रमुखता से दिखाया था और देखिए News State हर एक वो खबर आप तक पहुंचाता है, हर एक उस बात को उठाता है जो आपसे सरोकार रखती है। लखनऊ की ये तस्वीर है, सड़क पर शैतान लड़की का किस तरह से अपमान यहां पर हो रहा है, इस तस्वीर में साफ तौर पर देखा जा सकता है। News State ने प्रमुखता से इस खबर को दिखाया, जिसके बाद अब असर भी इसका देखने को मिला है। दो आरोपी इसमें गिरफ्तार हुए हैं, वहीं कईयों के खिलाफ एफआईआर भी पुलिस ने दर्ज की है, बाकियों की तलाश लगातार जारी है। तो देखिए दो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, एक वो वायरल वीडियो जिसका अब संज्ञान जो है वो पुलिस ने लिया है News State पर खबर दिखाए जाने के बाद। दूसरी तस्वीर उन मंचलों की जिन्होंने देखे किस तरह से उनको इसका बिल्कुल भी इल्म नहीं था कि वो क्या कर रहे हैं, किस तरह से वो कानून को हाथ में ले रहे हैं, लेकिन जो कानून हाथ में लेगा उन पर इस तरह की कार्रवाई होगी। संवाददाता शुभम पांडे भी हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। शुभम, लखनऊ में News State की खबर का बड़ा असर हुआ है, कार्रवाई करते हुए दो आरोपी सलाखों के पीछे भी हैं, लेकिन अभी भी कई ऐसे मंचले हैं जो फरार हैं।
जी बिल्कुल, देखिए कल एक बेहद ही शर्मसार कर देने वाली घटना राजधानी लखनऊ में हुई। अदब के शहर से बेअदबी की ऐसी तस्वीर निकल करके सामने आई जिसने लोगों को अंदर तक झकझोर दिया। बारिश के कारण जलभराव, जलभराव से गुजर रही गाड़ी के आसपास मौजूद युवक, मनचले और शोहदों की तरफ से इन लोगों के साथ बदतमीजी की गई, बदसलूकी इस कदर तक कि महिला गाड़ी से गिर गई, उसके साथ भी बदसलूकी करने का प्रयास किया गया, जिसके बाद इस पूरे मामले में कल देर रात दो लोगों को पुलिस ने अपनी हिरासत में लिया। इसके बाद पुलिस की तरफ से जो कह सकते हैं आपकी पुलिस की कार्यशैली को अगर आप समझे इस दौरान, तो पुलिस ने एफआईआर तो दर्ज की, लेकिन उसमें कहीं भी महिला के साथ बदसलूकी, छेड़खानी जैसी चीज का जिक्र तक नहीं किया। इसके बाद भी इस पूरे मामले को जब News State ने प्रमुखता से दिखाया कि इसमें कहीं पर भी महिला के साथ हुई बदसलूकी, छेड़खानी का जिक्र नहीं है, तो ऐसे में अब एक बड़ी खबर इस पूरे मामले को लेकर के आ रही है। अपडेट है कि दो अन्य लोगों को भी गिरफ्तार किया गया है साक्ष्य के आधार पर, जिसमें मोहम्मद अरबाज और विराज साहू हैं। इसके साथ ही साथ अब एफआईआर में भी बदलाव किया गया है।
हम्म।
एफआईआर में साक्ष्य के आधार पर सुसंगत धाराओं की बढ़ोतरी करते हुए, यानी कि वर्तमान में जो अब धाराएं लगी हैं एक सौ इक्यानबे दो, तीन और पाँच, दो सौ बहत्तर, दो सौ पचासी और चौहत्तर, यानी कि महिला की लज्जा भंग करना, इसके पहले अभी तक इन धाराओं को शामिल नहीं किया गया था। और ये बात कल भी News State पर दिखाई गई थी कि एफआईआर में मात्र
हम्म। वजह क्या बताई इसके पीछे पुलिस ने क्या वजह बताई? क्योंकि खबर दिखाए जाने के बाद पुलिस एक्शन लेती है, आरोपियों की गिरफ्तारी होती है, एफआईआर दर्ज होती है। जैसा कि आपने आप बताया कि एफआईआर में अब तमाम जो धाराएँ हैं वो भी यहाँ पर बदली गई हैं। कहीं ना कहीं पुलिस का जो ढुलमुल रवैया है वो भी एक बड़ा जिम्मेदार है इस तरह की घटनाओं, इस तरह की तस्वीरों के लिए। शुभम, वो भी तब जब कानून में बदलाव भी किया गया है, धाराओं में बदलाव किया गया है, महिला सुरक्षा को लेकर जो है धाराएं बढ़ाई गई हैं, उसके बावजूद भी जब एक महिला को इंसाफ ना मिले, उसके खिलाफ जो कदम है, उसके खिलाफ जो मंचले यहां पर करते आ रहे हैं उनके खिलाफ कोई एक्शन ना हो, जाहिर तौर पर चाहे सरकार कितने भी सवाल यहां पर कानून बना ले, कितने भी नियम बना ले, कड़े कदम उठा ले, लेकिन जब तक वो धरातल पर नहीं उतरेंगे शुभम, तब तक कुछ असर दिखाई नहीं पड़ने वाला है।
निश्चित तौर पर देखिए कि सही समय पर सही निर्णय अगर नहीं लिए जाते, जिसके बाद इस तरह की तस्वीर साफ सामने निकल करके सामने आती है। मैं कल भी ग्राउंड जीरो पर मौजूद था, शाम को सात बजे रिपोर्ट भी दिखाई थी कि जिस जगह पर यह घटना हुई है वहां से कुछ कदम की दूरी पर एडीसीपी का दफ्तर, एसीपी का दफ्तर, कुछ कदम की दूरी पर पिंक बूथ जो महिलाओं की सुरक्षा के लिए बना हुआ है, ये सब कुछ चंद कदम की दूरी पर था। अगर समय रहते ये सब सक्रिय रहते तो शायद इतनी बड़ी घटना ना शायद।
कि कब तक पुलिस सजगता होती है, लेकिन हालांकि अब दो आरोपियों की गिरफ्तारी हुई है, दो आप और बता रहे हैं कि गिरफ्तारी हो चुकी है, लेकिन पुलिस वक्त रहते एक्शन ले तो जाहिर तौर पर इस तरह के सवाल खड़े ना हो। शुभम, बने रहिए आप हमारे साथ।